मैंने कई ब्रांड्स के सीरम यूज़ किए हैं but this is one of my favourite serum. काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है।
की सेल्फ लाइफ की बात करें तो वो है टू इयर्स।
अगर आप एजिंग वाले फेस में आ गए हो, क्योंकि अगर पैच टेस्ट में स्किन रिएक्ट करती है तो फिर पता चल जाएगा कि ये प्रोडक्ट हमें सूट नहीं करने वाला है। Hello everyone, welcome back to my channel in Saumya's world और मैं हूं सौम्या। आज मैं आपके साथ एक प्रोडक्ट का Review video शेयर करने वाली हूं जो कि है गुड वाइब्स का rose hip radiant glow face serum.
मैं इसे काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये सीरम मुझे कैसा लगा या फिर ये बोलें कि इसके क्या रिज़ल्ट्स देखने मिले मुझे अपनी स्किन में, तो आज मैं वो सारा कुछ आपके साथ शेयर करूँगी।
अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं और आपको ये वाला video पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में जो बेल बटन है उसे भी हिट कर देना ताकि मैं जब भी नया video अपलोड करूँ तो आपको पॉपअप मिलता रहे। कोई भी प्रोडक्ट या रेमेडी मैं ऐसे ही नहीं शेयर करती हूँ, मैंने इसको पूरा अच्छे से यूज़ किया है। मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, ये ऑलमोस्ट मेरा फिनिश होने को है। मैंने ये दूसरा ऑर्डर किया है, that's why मुझे लगा कि अब परफेक्ट टाइम है इसका Review शेयर करने का। मैंने कई ब्रांड्स के सीरम यूज़ किए हैं but this is one of my favourite serum. अगर आपकी एज अबव ट्वेंटी है तो आपको सीरम यूज़ करना स्टार्ट कर देना चाहिए, बट अगर आप एक टीनेजर हैं तो आपको सीरम की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सीरम बेसिकली आपकी स्किन को हाइड्रेटेड रखता है।
इस प्रोडक्ट को मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है, ये गुड वाइब्स का है और इसका नाम है rose hip radiant glow face serum.
अब बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की, तो ये आपको इस तरह के बॉक्स में मिलेगा और आपको इसमें प्रोडक्ट से रिलेटेड सारे डिटेल्स मिल जाएंगे, प्राइस वगैरह सारा कुछ। इसका प्राइस 215 है, बट गुड वाइब्स के प्रोडक्ट में कुछ ना कुछ ऑफ़र चलता रहता है तो ये आपको सेल में मिल जाएगा। इसको मैंने पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ किया हुआ है। सीरम ऑल स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है। सारा कुछ आपको इसमें मिल जाएगा कि आपको इसको कैसे यूज़ करना है। आपको इसको दो तीन ड्रॉप्स अपने फेस पे अप्लाई करना है और उससे मसाज कर लेना है। और इसमें सारा लिखा हुआ है कि ये बहुत नेचुरल है, आप इससे बड़ा भी ले सकते हैं, पर ये होता है ये बहुत ज़्यादा पॉकेट फ्रेंडली है, इसको कैरी करना बहुत ज़्यादा इजी रहता है। ये इस टाइप की एक क्यूट सी बॉटल में आता है और इसमें आपको एक ड्रॉपर भी मिलता है जिससे कि इसको यूज़ करना बहुत ज़्यादा इजी रहता है। ड्रॉपर की हेल्प से हम इसको डायरेक्टली अपने फेस पे भी ड्रॉप कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी कंसिस्टेंसी की, तो ये काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है। इसको अप्लाई करने के बाद में बस इसको ऐसे मसाज करना है।
और स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सी फील होती है, बहुत ज़्यादा स्मूथ सी फील होती है और एक ग्लो आ जाता है तुरंत से। इसमें लिखा हुआ है glowserum, जो कि बिल्कुल सही है। ये फेस को बहुत ज़्यादा अच्छा ग्लो देता है। लाइक आप इसको रात को लगा के सोएंगे तो सुबह आपको अपना फेस बहुत अच्छा सा, बहुत सॉफ्ट सा फील होगा। और इसको आप रेगुलर यूज़ करेंगे, लाइक सात आठ दिन आप लगातार शाम को रोज़ इसको यूज़ करेंगे तो आपको खुद से फील होगा कि आपके फेस में बहुत ही मैजिकल वर्क करता है। अगर आप एजिंग वाले फेस में आ गए हो, आप 25 प्लस हो, तो आप इसको पक्का से यूज़ करें। आप इसे रेगुलर नाइट टाइम में यूज़ कर सकते हैं। ये रिंकल्स वगैरह को स्लो डाउन करता है। अगर आपकी स्किन अनइवन है या फिर पैचेस वगैरह हैं या यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे लाइट है, ऐसा कुछ भी है तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, आपकी स्किन को एक ग्लोइंग कॉम्प्लेक्शन देता है। ये गुड वाइब्स का काफ़ी पुराना, काफ़ी फेमस और अफोर्डेबल product है। ये बहुत अच्छा रिफ्रेशिंग सीरम है। अगर आप सीरम लेने का सोच रहे हैं तो आप डेफिनेटली इसको बाई कर सकते हैं। ड्राई स्किन और नॉर्मल स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा product है, बट अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है so do patch test first, it may react with your skin, तो आप पैच टेस्ट ज़रूर करें, क्योंकि अगर पैच टेस्ट में स्किन रिएक्ट करती है तो फिर पता चल जाएगा कि ये product हमें सूट नहीं करने वाला है, तो हम इसको ना यूज़ करें।
ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है और बहुत ही ईजिली स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है। फ्रेगरेंस की बात करें तो रोज़ काइंड ऑफ फ्रेगरेंस है इसका। इसमें vitamin oil, sesame oil, almond oil and जो मेन है इसका वो रोज़ हिप ही है। पर्सनली मैंने इसका बहुत अच्छा वर्क देखा है अपने फेस पर। जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि मैं इसका एक बॉटल ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ। और इसकी सेल्फ लाइफ की बात करें तो वो है टू इयर्स। आप इसे स्किन केयर या फिर आप जब भी अपना मेकअप करते हो तो उसके पहले अप्लाई कर सकते हो एज अ मेकअप बेस, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी सरफेस दे देता है। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा product है। बस इसमें एक ही प्रॉब्लम है कि ये आपको जनरल स्टोर या फिर कॉस्मेटिक स्टोर में नहीं मिलेगा, ये आपको ऑनलाइन ही मिलेगा। आप इसे पर्पल से आसानी से परचेस कर सकते हैं। यूट्यूब में आपको इसके बहुत सारे रिव्यूज़ मिल जाएंगे। मैंने भी सारा कुछ देख के इसको परचेज़ किया, देन काफ़ी टाइम तक यूज़ किया और फिर मैंने आज आपके साथ में अपना पर्सनल एक्सपीरियंस और इस product का Review शेयर किया है।
मुझे जो जो इस product के बारे में लगा मैंने सारा कुछ आपके साथ शेयर किया, सारा कुछ बताया। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं सारे कमेंट्स के रिप्लाई करती हूँ। सो दैट्स इट. अगर आपकी ड्राई स्किन या नॉर्मल स्किन है और आप कोई सीरम देख रहे हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आप इसको बाई कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव और बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। अगर आपको ये वाला video थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। And thank you so much for watching. मिलते हैं एक नेक्स्ट video में, तब तक हेल्दी रहिए, खुश रहिए।